हेलो इंजीनियर्स, क्या आपने CivilGuruji के नए जॉब वैकेंसीज के बारे में अभी तक पढ़ा है कि नहीं? इतनी सारी जॉब वैकेंसीज, एक्सपर्टीज, अगर आपको इनमें अप्लाई करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां पर जाकर गूगल फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान जरूर ये रखिएगा कि जिसमें आपकी एक्सपर्टीज है, जो आपका स्किल्स है, जिसमें आपका एक्सपीरियंस है, सिर्फ उन्हीं फील्ड्स पे ही आपको अप्लाई करना है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। हेलो इंजीनियर्स, मैं इंजीनियर आकाश गौर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके पसंदीदा चैनल CivilGuruji पे। आज के इस वीडियो लेक्चर पर हम बात करने वाले हैं डिटेल पे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स एक civil engineer होने के, benefits of being a civil engineer, जिसमें कि आज के वीडियो लेक्चर पे हम जानने वाले हैं what is civil engineering. पहले हमको civil engineering को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, उसके बाद आते हैं हम कि benefits of becoming a civil engineer, कि यहां पर क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं एक civil engineer बनने के, जिसमें कि कुछ पॉइंट्स हमें हमारे पास हैं जिसके हमको रीड आउट करना है। फील्ड वर्क के बारे में आज हम जानेंगे, टीम वर्क क्या होता है उसके बारे में जानकारी लेंगे, क्रिएटिविटी, एक civil engineer की क्रिएटिविटी क्या होती है उसके बारे में आज हमें पता चलेगा, importance of becoming a civil engineer, एक civil engineer की क्या इंपॉर्टेंस होती है सोसाइटी में, और साथ ही साथ उसका पे रोल कि उसका पे स्केल, पे रोल क्या होता है। तो आइए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज का डिटेल्स जो कि है what is civil engineering.
So engineers, अब हम समझते हैं सबसे पहले कि what is actual civil engineering. अगर मैं आपको समझाना चाहूँ सिंपल वर्ड्स में civil engineering को अगर हमें समझना है तो हमें ये जानना होगा कि Design, construction एंड मेंटेनेंस, ये तीन टर्म्स का बहुत इंपॉर्टेंस कॉन्सेप्ट है हमारे civil engineering में। सबसे पहली चीज़ जो आती है that is actual design, कि जब आप Design की बात करते हैं तो वहाँ आपका टेक्निकल नॉलेज, यानी कि जो भी लर्निंग आपने की है, जो टेक्निकल नॉलेज आपने लिया है, पूरा का पूरा Design, यानी कि उसका कॉन्सेप्ट, जो भी स्ट्रक्चर आप बना रहे हैं उसका थीम, सब कुछ Design करके रेडी करना, ये पार्ट आता है हमारे डिजाइनिंग के अंदर। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ civil engineering की तो अदर पार्ट है that is construction, यानी कि उस Design को अब करना है हमें कंस्ट्रक्ट, which means कि उसका एक्चुअल एग्जीक्यूशन, यानी कि यहाँ पर जो आपका काम आने वाला है वो आएगा आपका फील्ड एक्सपीरियंस। यहाँ पर आप कितना अच्छा खुद को प्रेजेंट कर सकते हैं construction के पार्ट पर। नेक्स्ट जो पार्ट है हमारा that is maintenance, कि जो आपने Design किया उस चीज़ को कंस्ट्रक्ट तो ज़रूर कर दिया, लेकिन अब हमें चाहिए उसका मेंटेनेंस, कि उसका मेंटेनेंस किस तरह से होगा। अगर हम बात करें Design, construction और मेंटेनेंस, इसको अगर हम कंबाइन करते हैं तो ये पूरा का पूरा पार्ट आता है हमारे civil engineering के अंदर। अब बात करते हैं कि ऐसी कौन कौन सी स्ट्रक्चर्स है जो Design, construction और मेंटेनेंस के अंदर आती हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बात करूँ तो रोड्स, bridges, buildings, dams और भी बहुत सारे ऐसे construction स्ट्रक्चर्स अगर मैं बात करूँ, कैनाल्स, एयरपोर्ट्स, रेलवेज, बहुत सारे ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं, लेकिन जो मोस्ट कॉमन जो हम देखते हैं that is road, bridges, building and dams. Clear? ये कॉन्सेप्ट और थीम अंडरस्टैंड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो I hope आपको civil engineering का मोटिव तो समझ में आया होगा कि Design, कंस्ट्रक्ट और मेंटेनेंस, ये तीन पार्ट हैं जिसमें आपको ये फाइंड आउट करना है कि आप किस में आगे बढ़ सकते हैं, क्या आपका Design अच्छा है या फिर आप फील्ड प्रैक्टिकल में ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, या फिर जो उसका आउटकम है यानी कि मेंटेनेंस का जो पार्ट है, क्या आप वहाँ उस फील्ड पर जाना चाहते हैं। अब यहाँ से civil engineering को समझने के बाद अब आती है बारी जो हमको समझना है कि benefits of become a civil engineer. जो इसका सबसे पहला बेनिफिट है that is field work. अब हम ये जानते हैं कि फील्ड वर्क में ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें हमें सीखनी और इम्पोर्टेंस है जो हमारे लिए एक बेनिफिट साबित होता है civil engineers के लिए। सबसे पहला office time spent on planning, कि ऑफिस का जो आपका काम होता है फील्ड में ही ऑफिस का जो काम होता है उसमें आप प्लानिंग्स करते हैं कि प्रोजेक्ट को किस तरह से आगे बढ़ाया जाएगा, किस तरह से कवर अप किया जाएगा। मेकिंग अपॉइंटमेंट्स एंड मीटिंग, आपको मौका मिलता है अपॉइंटमेंट्स और मीटिंग करने का, क्योंकि एक प्रोडक्ट में आप अलग अलग तरह से लोगों से मिलते हैं, उनसे मीटिंग्स करते हैं, अपॉइंटमेंट्स करते हैं, जिससे कि आपको एक अदर तरह का एडवांटेज भी मिलता है। Each project has its own distinct design challenges and operational issues. ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये ज़रूर चैलेंजिंग पॉइंट तो है, लेकिन ये एक civil engineer को एक ऐसे स्टेज पर, ऐसे स्किल सेट पर लेके आता है, क्योंकि आप हर प्रोजेक्ट में जो काम करते हैं वो प्रोजेक्ट अपने पुराने प्रोजेक्ट से अलग ही होता है। यहाँ पर एक चैलेंज ज़रूर है, लेकिन इससे आपकी जो स्किल्स है, जो आपकी क्वालिटी है, वो बहुत ज़्यादा एनहेंस होती है, क्योंकि आपको मल्टीपल नंबर ऑफ चैलेंजेस को फेस करने का मौका मिलता है, उसको सॉल्व करने का मौका मिलता है फील्ड पर, और उसे एग्जीक्यूट करवाने का मौका मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ that is work site monitoring buildings, running projects and tackling project issues. आपको जो फील्ड वर्क में सबसे मोस्ट एक्सपीरियंस है, साइट को पूरा मॉनिटर करने का मौका मिलता है, प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाने का मौका मिलता है, एंड जो भी इश्यूज आप फाइंड आउट करते हैं, क्योंकि अगर हम बात करें फील्ड वर्क में तो ऐसे बहुत सारे इश्यूज हैं जो थ्योरी में तो बिल्कुल आसान समझ में आते हैं, लेकिन जब हम फील्ड वर्क की बात करते हैं तो उन इश्यूज को सॉल्व करने की जो एक क्वालिटी डेवलप होती है एक civil engineer के अंदर, वो फील्ड वर्क आपको प्रोवाइड करवाता है। नेक्स्ट अगर पॉइंट की मैं बात करूं, नेक्स्ट बेनिफिट की अगर हम बात करना चाहें तो that is team work. Again a very important part कि एक इंसान की, एक पर्सन की, एक इंजीनियर की क्वालिटी होती है एक टीम वर्क। उस टीम वर्क में उसके क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं उसके बारे में जानते हैं। Engineers work closely with contractors, architects and construction workers on various projects, यानी कि उसे मौका मिलता है एक टीम के साथ काम करने का। हर एक स्टेज पर उसे अपने सीनियर के साथ भी काम करने का मौका मिलता है, उसे लेबर्स, हमारे वर्कर के साथ भी काम करने का मौका मिलता है, कॉन्ट्रैक्टर के साथ, आर्किटेक्ट के साथ, हर एक फील्ड से उसको काम करने का मौका मिलता है। एज एन इंडिविजुअल वो कॉन्ट्रैक्टर को भी संभाल रहा होता है, आर्किटेक्ट से भी डीलिंग कर रहा होता है, वर्कर्स को भी असाइन कर रहा होता है रोल्स, एंड जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है उसको पूरा हैंडल कर रहा होता है किसके हेल्प से, सिर्फ और सिर्फ टीम वर्क के हेल्प से। तो ये बेनिफिट, ये क्वालिटी आप में एनहेंस करता है as an civil engineer career अगर आप चूज करते हैं तो। This interaction brings forth a platform to share knowledge and ideas. ये जो civil engineering की जो प्रॉपर फील्ड है, इसमें आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने नॉलेज शेयर करना। जब आप किसी के साथ नॉलेज शेयर करते हैं तो आपका नॉलेज तो बढ़ता ही बढ़ता है, लेकिन साथ में सामने वाले को भी बहुत सारी यूजफुल चीज़ें पता चलती हैं। आप एक टीम वर्क की हेल्प से अपने जो भी एटमॉस्फेयर है उसको ग्रो करते हैं, उस एटमॉस्फेयर के हेल्प से आपको बहुत सारी चीज़ों में आगे बढ़ने में हेल्प मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें, civil engineers are team players, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम टीम प्लेयर्स ही हैं कि टीम के साथ काम करते हैं और आगे बढ़ने के लिए हमेशा उत्साहित रहते हैं। And this paves the way to becoming a great leader within the community. ये जो स्किल्स है civil engineering की, टीम वर्क आपको एक बहुत अच्छा लीडर बनाती है आपकी इंडस्ट्री में, और ये आपको हेल्प भी करती है कि अगर आप किसी कंपनी में as an leader, as an team work का लीडर आप गाइड करते हैं कम्युनिटीज़ को, पूरे प्रोजेक्ट्स को हैंडल करते हैं, तो इन फ्यूचर अगर आपकी ड्रीम्स हैं खुद का बिजनेस चालू करने की, तो वहाँ आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। अगर हम बात करें थर्ड और सी पॉइंट की, that is particularly creativity. ये civil engineering फील्ड आपके अंदर कौन कौन सी क्रिएटिविटी निकाल के लाती है, क्या ये आपको एक अलग दर्जा देती है, कैसे आपको ये अलग बनाती है, आइए उसके बारे में जानते हैं। जो सबसे पहला पॉइंट है हमारा, civil engineers combine strong technical competence with creative designing, यानी कि आपका जो पार्ट है आपको टेक्निकली स्ट्रॉन्ग तो होना ही होना है, साथ ही साथ क्रिएटिव भी होना है। क्योंकि जब हम बात करते हैं किसी चीज़ को Design करने की, जो कि हमारा पहला पार्ट था Design, उस Design करने के लिए आपको टेक्निकली स्ट्रॉन्ग भी होना पड़ेगा एज वेल एज क्रिएटिव भी होना पड़ेगा। तो ये आपके अंदर एक क्रिएटिविटी भी डेवलप करती है। They take pleasure in establishing creative structures. अब जो हम स्ट्रक्चर्स Design करते हैं, बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स, वो हमारी यादों में बस जाते हैं, क्योंकि वो स्ट्रक्चर, अगर मैं बात करूँ एक civil engineer की, अगर वो किसी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करता है, बड़ी बड़ी मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग में काम करता है, dams में, ब्रिजेस में, तो आने आगे वाले समय पे वो उसकी लेगेसी बन जाते हैं। वो अपने गर्व से बोलता है अपने फैमिलीज़ को, अपने फ्रेंड्स को कि ये देखिए ये स्ट्रक्चर है, इस पे मैं इंजीनियर था, मैंने ये स्ट्रक्चर पर काम करवाया, मैंने ये स्ट्रक्चर बनवाया। तो उसके लिए एक प्लेजर होता है, एक क्रिएटिविटी का पार्ट होता है कि वो कितने अच्छे स्ट्रक्चर्स Design कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, their line of work requires the knowledge of construction industry including electrical, plumbing systems and functional working.
इसके साथ साथ जो उसे एक्स्ट्रा नॉलेज भी होता है अलग अलग फील्ड का, जहां पर उसे civil engineering तो आती ही आती है, लेकिन उसके साथ क्योंकि बिल्डिंग पे तो बहुत अलग चीज़ें भी यूज़ होती है, तो उसके हेल्प से उसे इलेक्ट्रिकल, प्लम्बिकल सिस्टम्स और फंक्शंस जो अलग अलग तरह के और भी फील्ड्स होते हैं उसमें भी एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है, जिससे उसकी जो स्किल्स है वो थोड़ी और इंक्रीज और ऑन एनहांस होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ और बात करते हैं कि इंपॉर्टेंस, क्या इंपॉर्टेंस है प्रॉपरली एक civil engineering career की। अगर मैं बात करना चाहूँ, engineers use their skills to optimize performance and efficiency of community system. यानी कि अगर हम बात करें तो एक जो सोसाइटी, एक कम्युनिटी वो कैसे डेवलप हो रही है, हम कहीं पर भी देखते हैं वहाँ हमें बिल्डिंग्स दिखाई देती हैं, स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं। आप अभी इस वीडियो को देखते हुए जिस छत के नीचे होंगे वो छत, वो घर भी एक civil engineer ने Design किया होगा। यानी कि जो सोसाइटी है वो रन कर रही है क्यों? Just because of civil engineers. क्योंकि जो बात है, हम कहते हैं ना कि civil engineering is the mother of all the engineering fields, वो क्यों है? क्योंकि सबसे पहला जन्म किसी भी क्रिएटिविटी को दिया था civil engineering ने ही। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें, they also develop water and sewer system that balances the safety standards in city operation and residents health and comfort. यानी कि अगर हम बात करें कि जो पूरा का पूरा इकोसिस्टम होता है किसी भी एक पर्सन के लाइफ का, अगर हम बात करें कि उसके घर बनाने से लेकर उसके हेल्थ, उसके सेफ्टी, उसके रेसिडेंस, हम बात करें पूरे के पूरे उसके Design का, यानी कि वाटर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। ये सारा का सारा पार्ट जो कवर होता है एक सोसाइटी को वेल स्टेब्लिश्ड बनाने के लिए, वो पार्ट क्रिएट करता है, वो पार्ट डेवलप करता है एक civil engineer, जिसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। हालांकि आज के वक्त में ये ज़रूर है कि लोग उतने जागरूक नहीं हैं civil engineering के फील्ड को लेकर। हो सकता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आए कि क्या इंपॉर्टेंस होती है एक एक्चुअल civil engineer की, कैसे वो चीज़ों को फाइट आउट करते हुए अपनी एक अलग आइडेंटिटी क्रिएट करता है और ख़ुद को एक अलग दर्जे पर लेकर जाता है। इस पर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं, this makes them central figure in community development, जो कि हमने अभी बात की कि वो जो आइडेंटिटी क्रिएट करता है किसी भी चीज़ को कंस्ट्रक्ट करवाने के बाद या किसी भी स्ट्रक्चर को कंप्लीट करवाने के बाद लोगों के मन में वो आइडेंटिटी फिगर, जैसे कि अगर हम बात करें कि बहुत बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स है, जैसे कि सबसे कॉमन स्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं कि ताजमहल, ताजमहल हम जानते तो हैं कि किसने बनवाया है, लेकिन उसके पीछे की जितने भी वर्किंग एफिशिएंसी थे, जितने भी लेबर्स थे या वहाँ जो इंजीनियर्स आर्किटेक्ट होंगे, क्लियर, उनको कितना, अगर आज वो हम बात करें, हालांकि ये पॉसिबल तो नहीं है, आज वो अगर होते तो उनकी लेगेसी होती कि यार ये मैंने बनवाया है, ये मेरे थ्रू कंस्ट्रक्ट करवाया गया है।
नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं, that is पे, कि पे ग्रेड होता क्या है, पे स्केल क्या होती है एक civil engineer की। उसके बारे में जानते हुए सबसे पहला पॉइंट समझते हैं कि engineering is an above average line of work and thus come with hefty pay check. अब ये जो लाइन है और ये जो पार्ट है पे स्केल, अभी इस वीडियो देखते हुए बहुत सारे ऐसे इंजीनियर्स होंगे जो हालांकि हो सकता है इस पॉइंट से मुझे रिलेट ना करें, लेकिन इंडस्ट्री की ये सच्चाई ज़रूर है। यहाँ पर हमारे civil engineering फील्ड में अबव लाइन ऑफ वर्क यानी कि जो आपकी स्किल से उससे ज़्यादा पैसा है कंपनी में, उसकी कंपनी की जो डिमांड है आपको वो फुलफिल करना होगा। अगर वो डिमांड आप फुलफिल करते हैं तो जो आपका पे है वो ज़रूर बढ़ता है, आगे जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो हमारे फ्रेशर्स हैं उनके लिए बहुत सारी कंपनीज अपॉर्चुनिटी तो क्रिएट करती हैं, लेकिन वो उन अपॉर्चुनिटीज़ पर खड़ा ना उतरते हुए जॉब स्विच करने की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो ज़्यादा बढ़ती हैं। इसी वजह से कंपनी हमेशा एक्सपीरियंस या ऐसे इंजीनियर्स देखती हैं जो उनके साथ लॉन्ग टर्म तक लगें, आगे बढ़ते रहें और प्रॉपरली उनके वर्क को आगे लेकर जाएं। अब मैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करता हूँ, that rewards are plenty in this line of work. इसमें आपको सैलरी के साथ साथ और भी बहुत सारे अचीवमेंट्स मिलते हैं जो आपके बेनिफिट्स, आपके स्किल्स को, आपके एंथुसियाज्म को, आपके काम करने की चाहत को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में अगर मैं बात करूं, अकॉर्डिंग टू करियर जंक्शन, एक सर्वे है करियर जंक्शन की तरफ से कि दो हज़ार चौदह the average salary of a civil engineer per month is rupees thirty five thousand three hundred and ninety rupees. दो हज़ार चौदह का सर्वे है करियर जंक्शन के हिसाब से कि जो एवरेज सैलरी एक civil engineer की है वो है thirty five thousand three hundred ninety rupees per month. अगर हम बात करें कि इंजीनियर्स जो एक्सपीरियंस फील्ड में है, जो और एक्सपर्टीज यानी कि बहुत क्रिटिकल प्रोजेक्ट संभालते हैं, जैसे कि हम बात करें डैम हो गया, ब्रिजेस हो गए, मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग्स हो गई, बहुत बड़ी बड़ी टनल्स हो गए, वहाँ पर जो बहुत क्रिटिकल प्रोजेक्ट्स भी संभालते हैं उनकी भी salary package on an average near around sixty thousand mark को टच करती है। गाइज ये जो भी डाटाज हैं ये एकदम ट्रू डाटाज हैं, ये सारी पैकेजेस इंजीनियर्स को प्रोवाइड किए जाते हैं, मिलते हैं उन्हें ये सारे पैकेज। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ की ज़रूरत है, वो है कि जो कंपनी की प्रॉब्लम है, जो उनकी स्किल सेट की डिमांड है, क्या आप उसे फुलफिल कर रहे हैं या नहीं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बात करते हैं, that is one way to earn a higher pay is to own your own company. बहुत सारे इंजीनियर्स का ये भी ड्रीम होता है कि जब मैं किसी फर्म या किसी कंपनी में काम कर रहा हूँ तो उसी के साथ साथ क्या मैं अपनी फर्म भी चालू कर सकता हूँ। ये बहुत सारे लोगों का सोचना और मानना होता है और गोल भी होता है। तो इसके हेल्प से आपको अगर ज़्यादा पे स्केल चाहिए तो आपको जो जॉब जो जॉब में आपको एक्सपीरियंस मिलता है वो आपके कंपनी को स्टार्ट करने में, शुरू करने में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो इंजीनियर्स, ये जो इंपॉर्टेंट पांच पॉइंट्स थे जो हमने पढ़े कि क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं एक civil engineer को आगे बढ़ने के लिए, जिसमें कि सबसे पहला हमने जाना था प्रॉपरली कि फील्ड वर्क, उसके बाद टीम वर्क, क्रिएटिविटी, इंपॉर्टेंस और पे स्केल।
सो इंजीनियर्स, जैसे कि आपने देखा क्या क्या बेनिफिट्स हैं पूरे के पूरे to become a civil engineer, क्योंकि मैं और आप हम दोनों एक civil engineer और हम जानते हैं कि क्या हमारी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी और कितनी बड़ी जिम्मेदारी लेके हम चलते हैं। तो इसी जोश और जुनून के साथ मिलते हैं हम और भी अच्छे और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अगर आपको करना है कुछ खास तो चलिए हमारे साथ civil की बात गुरुजी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।